कांग्रेस के Rahul Gandhi लगातार बेरोजगारी और महँगाई के मुद्दे को और जो छात्रों से जो रिलेटेड इश्यूज हैं उनको लगातार वो उठाते रहे हैं। कल भी उन्होंने इस चीज को मेंशन किया था। आज गुना में भी जब वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान उन्होंने किस तरीके से महँगाई, बेरोजगारी और पेपर लीक के मामलों को उठाया था। तो ये एक बेवजह चीज नहीं है। कांग्रेस बहुत सोच समझकर इन चीजों को उठा रही है और बार बार बीजेपी की तरफ से ये कहा जाता है, जब भी बेरोजगारी और महँगाई को लेकर जब आलोचना होती है तो सरकार ये कहती है कि कांग्रेस कहाँ से ये प्लान लेकर आएगी। तो अब मैं आपको ये बता दूँ कि कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो है लोकसभा के चुनाव का, वो फाइनल ड्राफ्टिंग स्टेजेस में है और जो सूत्रों के हवालों से ये खबर पता चल रही है कि कुछ ऐसा प्लान महँगाई, बेरोजगारी और पेपर लीक्स को लेकर बनाया जा रहा है जो कि मोदी जी शायद सपने में भी नहीं सोच पाएँगे। नमस्कार, स्वागत है आपका bolta hindustan में। मैं हूँ neelu vyas। आज इस प्लेटफॉर्म पर आज मेरा पहला एपिसोड है और सभी दर्शकों से गुजारिश है कि इस प्लेटफॉर्म को जरूर देखें और आज के बाद मैं इस प्लेटफॉर्म पर आपको रेगुलरली प्रोग्राम्स करती हुई मिलूँगी और अलग-अलग मुद्दों को उठाने की कोशिश करूँगी, जनता से जुड़े हुए मुद्दे आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। तो आप जरूर बने रहिएगा इस प्लेटफॉर्म पर मेरे साथ। लेकिन आज जिस मुद्दे को हम डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत एक अहम मुद्दा है। कांग्रेस के Rahul Gandhi लगातार बेरोजगारी और महँगाई के मुद्दे को और जो छात्रों से जो रिलेटेड इश्यूज हैं उनको लगातार वो उठाते रहे हैं। कल भी उन्होंने इस चीज को मेंशन किया था। आज गुना में भी जब वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान उन्होंने किस तरीके से महँगाई, बेरोजगारी और पेपर लीक के मामलों को उठाया था। तो ये एक बेवजह चीज नहीं है। कांग्रेस बहुत सोच समझकर इन चीजों को उठा रही है और बार-बार बीजेपी की तरफ से ये कहा जाता है, जब भी बेरोजगारी और महँगाई को लेकर जब आलोचना होती है तो सरकार ये कहती है कि कांग्रेस कहाँ से ये प्लान लेकर आएगी। तो अब मैं आपको ये बता दूँ कि कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो है लोकसभा के चुनाव का, वो फाइनल ड्राफ्टिंग स्टेजेस में है और जो सूत्रों के हवालों से ये खबर पता चल रही है कि कुछ ऐसा प्लान महँगाई, बेरोजगारी और पेपर लीक्स को लेकर बनाया जा रहा है जो कि मोदी जी शायद सपने में भी नहीं सोच पाएँगे। जी हाँ, कुछ ऐसा ही प्लान कांग्रेस के टेबल पर इस समय डिस्कस हो रहा है। और जहाँ तक बेरोजगारी का सवाल है तो फिर apprenticeship model, dual apprenticeship model, जैसे कि जर्मनी में होता है कि आपको वर्क एक्सपीरियंस मिलता है, आप अप्रेंटिसशिप यानी कि ट्रेनिंग के दौरान आपको स्टाइपेंड भी दिया जाता है। तो एक तरीके से उस प्लान की बात हो रही है। अब स्टाइपेंड कितना होगा, अप्रेंटिसशिप जो ट्रेनिंग पीरियड है वो कितनी लंबी होगी, उस पर बातचीत अभी चल रही है। और कांग्रेस पार्टी जब ऑफिशियल रूप से जब इस चीज का खुलासा करेगी तो शायद वो भी चीज आपसे साझा हो। लेकिन जो बातें मुझे पता चल रही हैं, अप्रेंटिसशिप मॉडल यानी कि जो अप्रेंटिसशिप एक्ट है, हो सकता है कि उसमें कुछ फेरबदल हो और उसमें जो राइट टू अप्रेंटिसशिप की बात हो रही है, राइट टू जॉब की बात हो रही है, नौकरी हमारा हक है, कुछ इस तरीके के प्लान पर कांग्रेस काम कर रही है। और दूसरी जो कि एक बड़ी चीज है वो है पेपर लीक से ग्रसित छात्र। आपने देखा था केंद्र सरकार ने एक नियम बनाया था कि पेपर लीक मामले में अगर कोई भी ऐसी होगी तो कुछ ना कुछ कड़ी कार्रवाई सरकार करेगी। तो अब नियम और कानून के दायरे से बाहर आकर कांग्रेस ने ये कहा है कि जो पेपर लीक से ग्रसित छात्र हैं उनको हम मुआवजा देंगे, यानी कि कॉम्पेंसेशन देने की बात कही जा रही है। तो ये एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक कांग्रेस की तरफ से हो सकता है। इससे क्या होगा कि जो नौजवान हैं, जो एस्पिरेशनल यूथ है, जिसके बारे में ये कहा जाता था कि कांग्रेस की उससे कनेक्ट छूट गई है, उसी कनेक्ट को वापस कांग्रेस बनाने की कोशिश कर रही है। बेरोजगारी का जवाब मोदी सरकार को उससे मिलेगा। पेपर लीक से ग्रसित छात्र, जिनको अभी आपने देखा था थोड़े दिन पहले, उनको पुलिस खदेड़ खदेड़ कर डंडे से मार रही थी और नौकरी देने और लोग मजाक बना रहे थे कि क्या नौकरी अब डंडा मार के दी जाएगी, तो आज उसी का जवाब कांग्रेस लेकर आई है। शायद मोदी जी ये सोच नहीं पाएंगे, लेकिन ये एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक कांग्रेस का हो सकता है। मैं एक बार, एक बार आपको फिर से बता दूं कि ये ऑफिशियल नहीं हुआ है, मैनिफेस्टो कब रिलीज होगा, मैनिफेस्टो के बारे में कब जानकारी दी जाएगी, ये कांग्रेस डिसाइड करेगी, लेकिन सूत्रों के हवाले से ये खबर पक्की है कि कांग्रेस कुछ इसी आइडिया पर काम कर रही है और जल्द ही शायद लोगों के बीच ये इंफॉर्मेशन साझा की जाए। इस समय हमारे साथ देश के जाने माने इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर संतोष मेहरोत्रा हैं और आपका बहुत बहुत स्वागत है मिस्टर मेहरोत्रा। और प्रोफेसर, आपसे यही समझना चाहूंगी कि ये जो अप्रेंटिसशिप मॉडल की बात समझ में आ रही है और कांग्रेस के सूत्रों से ये बात पता चल रही है, क्या ये सही बात है कि कांग्रेस एक ऐसा अप्रेंटिसशिप मॉडल लाने की सोच रही है जो कि वाकई में एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक हो सकता है और उससे कितना फायदा होगा जो हमारे नवयुवक हैं और जो नौजवान हैं? जी।
देखिए, मैं तो कई सालों से इसकी <clears throat> पैरवी कर रहा हूँ, इस राइट टू अप्रेंटिसशिप की, क्योंकि हमारे देश में अप्रेंटिसेस की का प्रावधान तो 1961 के एक्ट नेहरू जी के द्वारा उसको जारी किए किए हुए हो गया, 60 साल से ऊपर हो गया, मगर हमारे देश में ये इस तरीके के अप्रेंटिसेस की संख्या जर्मनी की जर्मनी में जितने होते हैं उसकी उसका आठ आठवां गुना आठवां भाग है, जबकि हमारी हमारा लेबर फोर्स कहीं ज़्यादा बड़ा है, कहीं वर्क फोर्स कहीं ज़्यादा बड़ा है का। तो अगर ऐसा कांग्रेस हम हमारे जैसे अर्थशास्त्रियों की बात मान रही है तो ये बड़ी खुशखबरी की बात आप बता रही हैं। और इससे सभी को फ़ायदा होगा। मैं समझाता हूँ किस प्रकार फ़ायदा होगा। पहली चीज़ तो हमारे देश में युवा पढ़े लिखे बहुत तेज़ी से चले जा रहे थे पिछले 20 साल से। ये हमारे देश की एक कामयाबी रही है और महिलाओं और बच्चियों के लिए ख़ास तौर से ये खुशखबरी रही है कि वो सारी पढ़ी लिखी अच्छी तरीके से जा रही हैं। मगर <clears throat> एक तो शिक्षा का स्तर मतलब शिक्षा की गुणवत्ता में बड़े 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 सवाल रहे हैं, मगर उसके अतिरिक्त वोकेशनल ट्रेनिंग, वोकेशनल एजुकेशन का बड़ा अभाव रहा है और वो एस्पिरेशनल भी नहीं माना जाता। मतलब उसमें बच्चों की रुचि और माँ बाप की भी रुचि बहुत इसलिए नहीं दिखती क्योंकि लगता ये है उनको कि आगे यूनिवर्सिटी जाकर के पढ़ना लिखना ही अच्छा है, उससे नौकरी मिल जाएगी। हालाँकि उसमें, इसमें, इस बात में कोई दम रह नहीं गया है कि आप यूनिवर्सिटी से बीए बीएससी कुछ कर लेंगे तो आपको नौकरी मिलेगी। <clears throat> उसके तथ्य, उसके उसके बारे में तथ्य साफ हैंगे। सरकारी स्वयं आंकड़े बता रहे हैं कि बेरोजगारी दर युवाओं की 15 से 29 साल के युवाओं की बेरोजगारी दर बढ़ करके 12 और 22 के बीच में दुगनी हो गई है, तिगनी हो गई थी। तो ऐसी स्थिति में जो एक बहुत बड़ी कंस्ट्रेंट या बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हमारे युवाओं के संग होता है जब वो रोजगार ढूँढने निकलते हैं कि उनके पास कोई अनुभव नहीं होता, रोजगार का, काम का अनुभव नहीं होता, तो कोई का क्यों उनको रोजगार देगा। तो इस वजह से जर्मनी में, ऑस्ट्रिया में, स्विट्जरलैंड में ये बहुत ही कामयाब पद्धति है। <clears throat> पूरी प्रणाली बनी हुई है जिसको डुअल ट्रेनिंग सिस्टम कहते हैं कि कुछ वक्त बच्चे स्कूल में बिताते हैं और अधिकतर वक्त बच्चे वर्क एनवायरनमेंट में बिताते हैं, रोजगार करते हैं, मगर उनका जब तक ट्रेनिंग पूरी नहीं हो जाती तब तक उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता। पूरी मतलब जो भी आप डिप्लोमा देने की कोशिश कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, चाहे आईटीआई हो, चाहे आप हाई स्कूल में कॉमर्स किया हो, लॉ किया हो, <clears throat> कुछ भी किया हो, आपको तभी सर्टिफिकेट मिलता है जब आप ये अप्रेंटिसशिप पूरी कर लेते हैं। तो उसी तर्ज पे हमारा सुझाव ये रहा है कि साल भर के लिए आप बच्चों को आ, बच्चों के लिए लाजमी कर दें और जो आ, एम्प्लॉयर हैं उनके लिए भी लाजमी कर दें आ, कि वो एक साल के लिए अप्रेंटिसशिप दें। अच्छा, इसमें फ़ायदा तीनों जनों का होगा, एक तो छात्र का होगा, दूसरे कंपनी का होगा और तीसरे सरकार का होगा। एक बताता हूँ किस प्रकार से। पहली चीज तो छात्र की ओर की ओर से सोचा जाए कि वो <clears throat> क्योंकि उनको कुछ अनुभव मिल जाएगा, कुछ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मिल जाएगी, मतलब व्यावहारिक रूप से उनको काम करने का एक अनुभव जो मिल, मिलेगा तो वो उनके सर्टिफिकेट उनके सीवी में चला जाएगा। उस साल भर के अनुभव को लेकर के वो कहीं रोजगार ढूंढ सकते हैं। ये भी संभव है कि अगर वो बहुत ही होशियारी से अपनी अप्रेंटिसशिप को कामयाबी से पूरी करते हैं तो ये भी संभव है कि कंपनी उनको लंबी नौकरी दे दे, तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दे। अच्छा, दूसरी ओर आप कंपनी की ओर से देखिए कि उनको फायदा ये होगा कि जो स्टाइपेंड मिलेगा, इनको पूरा वेतन नहीं दिया जाएगा, कोई मिनिमम वेज की यहाँ बात नहीं हो रही है, क्योंकि ये इनको <clears throat> training भी मिल रही है ना, उनको कुशलता प्रदान की जा रही है, तो इसलिए उसमें कंपनी की ओर से जितनी भी स्टाइपेंड दी जाएगी उस उससे मिलता जुलता सरकार कुछ देगी, इसका प्रावधान है। तीसरी बात तो मतलब इसमें कंपनी का फायदा हो गया। <clears throat> सरकार की ओर से सोचिए तो ये बहुत ही अच्छी बात इसलिए है क्योंकि सरकार के लिए बहुत जरूरी है कि कुछ नए तरीके सोचे जिसमें रोजगार उत्पन्न हो, क्योंकि आज की मौजूदा जो केंद्र सरकार है उसकी नीतियों की वजह से बेरोजगारी बहुत तेजी से बढ़ी है और ये सरकार, मौजूदा सरकार तो इस विषय में बहुत तवज्जो नहीं दे रही, ध्यान नहीं दे रही। हालांकि इस इस सरकार ने भी अप्रेंटिसशिप को लेकर के कुछ सुधार किए हैं जिसकी वजह से अप्रेंटिसशिप्स की संख्या हमारे देश में बढ़ी है। हालांकि उनकी
प्रोफेसर मेहरोत्रा, ये जो स्किल इंडिया का जो पूरा मिशन है जो मोदी सरकार चला रही है, क्या वो भी कहीं ना कहीं इससे कनेक्टेड होगा या फिर एक ये दूसरा कार्यक्रम होगा?
जाहिर है नहीं, नहीं, जाहिर है, देखिए देखिए उसमें जाहिर है होगा होगा क्योंकि मैंने जैसे कहा 1961 का एक्ट है और उसके तहत एक नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम की स्कीम चलाती है, चलाता है मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट, तो उसमें central public sector undertakings, state की आ, सरकारी इकाइयां और निजी क्षेत्र की इकाइयां भी सबको जुड़ना लाजमी है।
ऐसा लगता है कि
और वो
नहीं, लेकिन जो एक राजनीतिक सवाल प्रोफेसर मेहरोत्रा पूछा जाएगा कि अगर bjp के पास ऑलरेडी स्किल इंडिया का कार्यक्रम है तो ये जो कांग्रेस की डुअल अप्रेंटिसशिप जो जर्मनी मॉडल है, ये कितना डिफरेंट होगा उससे और वो क्या चीज एडिशनल प्रोवाइड करेगा?
काफी डिफरेंट होगा, काफी अंतर होगा। उसमें एक तो बहुत बड़ा अंतर ये होगा कि छात्र को एक हक मिलेगा, राइट मिलेगी कि वो, देखिए <clears throat> हम अगर ये प्रावधान कर देते हैं कि उसका जो बारहवीं कक्षा का सर्टिफिकेट है वो तभी पूरा होगा, या जो बारहवीं कक्षा प्राप्त करने के बाद वो एक साल का या दो साल का कुछ डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कर रहा कर रहा है या कर रही है, तो वो सर्टिफिकेट उसको प्राप्त तभी होगा जब ये इंटर्नशिप या अप्रेंटिसशिप पूरी हो जाएगी। उसके बिना सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। यानी कि सरकार, छात्र, कंपनी सब बंध जाएँगे कि उस बच्चे का अगर भविष्य आपको बनाना है तो निर्णायक रूप से आपको ये काम करना पड़ेगा और इसको अपनाना पड़ेगा कि आप अप्रेंटिसशिप दें, वरना वो बच्चा पढ़ा तो पर पढ़ने पढ़े पढ़ तो लिया, मगर उसको सर्टिफिकेट आखिर में डिप्लोमा या जो कुछ भी मिलना है वो नहीं मिला, डिग्री नहीं मिली, तो वो लेकर के क्या, तो फिर उसकी पढ़ाई तो बेकार हो गई। तो बच्चे तो बिल्कुल झंडा लेकर के खड़े हो जाएँगे सब।
नहीं, तो क्या बीजेपी और हाँ। बिल्कुल। नहीं तो क्या मैं ये मानूं कि बीजेपी और कांग्रेस के मॉडल में जो फर्क होगा कि यहाँ पर अप्रेंटिसशिप एक राइट यानी कि अधिकार के रूप में दिया जाएगा कि भाई हमारा अधिकार है इस तरीके की स्किलिंग का, तो सरकार वो प्रोवाइड करेगी अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो।
राइट राइट पहली पहला फर्क। दूसरा फर्क मैं आपको बताता हूं, फर्क ये होगा कि सर, मौजूदा सरकार एमएसएमईज को कुछ प्रोत्साहन नहीं दे रही है खास कि भाई आप भी आ जाइए इसमें, जिसकी वजह से कुछ तो बढ़ोतरी हुई है पिछले छह सात सालों में अप्रेंटिसेस अप्रेंटिसेस की संख्या में, मगर कोई खास बढ़ोतरी नहीं हुई है।
हम्म।
हमें रोजगार की समस्या इतनी व्यापक और इतनी गहन हो गई, गहरी हो गई है कि हमें इस पे तत्परता से बहुत तेजी से काम करने की आवश्यकता है। तो राइट जो एक यूपीए की सरकार में हमेशा से एक नोश कि मतलब right to education, right to information, right to work under MNREGA, उस तरीके की जो चीजें हम लोगों ने करी थी, मैं भी योजना आयोग में था, तो वो बहुत ही कामयाब रही हैं <clears throat> और आ, हमारे देश के देश के आ, के, के विकास में उनका बड़ा योगदान रहा है। तो इस वजह से अब वो समय आ गया है कि युवाओं के बारे में सोचते हुए बहुत निहायत आवश्यक है कि हमारे स्किलिंग प्रोग्राम जो बहुत सफल नहीं रहे हैं, स्किल इंडिया बहुत सक्सेसफुल कार्यक्रम नहीं रहा है, और उसका एक बहुत बड़ी कमी ये रही है कि उसमें बच्चों को आप या फिर बहुत अल्प समय समय के लिए ट्रेनिंग देते हैं, तीन चार महीने की ट्रेनिंग देते हैं, या फिर आईटीआई में जो कोर्सेज हो रहे हैं वो कनेक्टेड नहीं है इंडस्ट्री से। यहाँ पर इंडस्ट्री को हम इन्वॉल्व करेंगे कि भाई आप किस तरीके के अप्रेंटिसेस चाहते हैं, तो भाई आप जुड़िए हमारे आईटीआई से और आप सुझाव दीजिए कि कौन से कोर्सेज यहाँ पर लागू होने चाहिए। और कोर्सेज ही नहीं, आप फिर अगर हमारे पास टीचर नहीं है तो आप अपने इंडस्ट्री के लोगों को भेजिए, यहाँ पर सिखाइए और कुछ इंटर्नशिप दीजिए जिसमें उनको साल भर बाद जब वो इतने गुणवत्तापूर्ण कुशलता प्राप्त कर सकें, कर चुके हों कि आप उनको साल भर के लिए अप्रेंटिस के रूप में ले लेना चाहेंगे।
हम्म।
समझ आप? तो इससे इंडस्ट्री को जुड़ने जुड़ने का प्रोत्साहन होगा और उससे होगा ये कि ये स्कीम चल निकलेगी, उस तरीके से ये पनपेगी।
बिल्कुल।
और क्योंकि डिमांड बहुत है, बच्चे चाहते बहुत हैं।
हम्म।
और हमारे
लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है प्रोफेसर मेहरोत्रा कि जो इस समय राजनीतिक रूप से सब जानना चाह रहे हैं कि कांग्रेस का अगर ये एक मास्टर स्ट्रोक होगा, बीजेपी की बेरोजगारी का एक सीधा मुंह तोड़ जवाब अगर कांग्रेस इसको इसके जरिए देगी, तो क्या लोगों को वाकई में समझ में आएगा कांग्रेस किस तरीके से आम जनता के बीच में इस चीज को ट्रांसलेट करेगी? क्या ये एक बड़ी चुनौती है? क्योंकि मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि समय बहुत कम है और अब कुछ ही दिनों में चुनाव की घोषणा हो जाएगी डेट्स की, और अब जनता के बीच में इस इशू को कांग्रेस कैसे लेके जाएगी, क्या ये एक बड़ी चुनौती है?
जी नहीं, बहुत बड़ी ऐसी कोई खास बड़ी चुनौती नहीं। पहली बात तो देखिए, हमारे पास जो अधिनियम है, जो लॉ है, वो हमारे पास मौजूद है। 1961 का एक्ट है, उसमें कुछ रद्दोबदल करनी होगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें नवीनता ये है कि हम कुछ अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस की बात जैसे कर्नाटक सरकार कर रही है, वो दे, देना शुरू करी छह महीने का अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस स्किल से जुड़ा हुआ है, उससे बात बनेगी नहीं। हमें इसमें साल भर की अप्रेंटिसशिप का फायदा ये होगा कि हम उस उस छात्र या छात्रा को केवल ट्रेन ही नहीं कर रहे हैं, उसको हम सर्टिफाई कर रहे हैं, उसको कुछ अनुभव दे रहे हैं। अनुभव जो वर्क, एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है, उससे उस बच्चे की का को का ढांढस बंधे बंधेगा, उसका साहस उसका बढ़ेगा, उसका अनुभव जो होगा उसको फिर वो मार्केट में ले जाकर के और और नौकरी ढूंढ सकता है। ये भी संभव है कि वो कंपनी में उसको वहीं रोजगार मिल जाए। तो ये सब संभावनाएं जर्मनी के आ, के अनुभव के आधार पे हम मान सकते हैं कि हमारे देश में भी लागू होंगी। और बच्चे आठ आठ हजार रुपए का अगर उनको स्टाइपेंड मिलता है तो आज की तारीख में जो जो शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग में बच्चे निकल करके आ रहे हैं उनको इतना वेतन नहीं मिलता, तो ये स्टाइपेंड बड़ा अच्छा होगा, मतलब ठीक ठाक अमाउंट है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। जी।
उसके अतिरिक्त सब्सिडी मिलेगी, सरकार से कुछ सब्सिडी मिलेगी, तो आपको रोज मतलब और कंपनियों को वर्कर मिल जाएगा एक साल के लिए, कुछ ट्रेनिंग करेंगे।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
जी जी।
अब मैं दूसरे मुद्दे पर आना चाहती हूँ, जो पेपर लीक से ग्रसित छात्र हैं उनके लिए मुआवजे की बात हो रही है कि इस मैनिफेस्टो में ये भी बात आएगी कि पेपर लीक से ग्रसित छात्रों को मुआवजा दिया जाए। लेकिन जो अगला सवाल होगा, बीजेपी ये कहेगी कि देखिए हम तो नियम और कानून लेकर आए, तो नियम और कानून की जब तुलना मुआवजे से की जाएगी तो फिर ये लोगों को कैसे समझाया जाएगा कि भाई मुआवजा ज्यादा बेहतर है, नियम कानून में तो पता नहीं क्या होगा। तो क्या ये एक बड़ा गेम चेंजर हो सकता है?
हो सकता है, मगर नीलू जी देखो, इसके संग कुछ और चीजें भी करनी होंगी। सिर्फ मुआवजा देने से कम से कम बच्चों का मुंह तो बंद हो जाएगा, मगर ये भी सोचिए कि उससे बच, बच्चे का नुक, नुकसान तो हो हो ही गया, समय का की बर्बादी हो ही गई अगर पेपर लीक हो जाता है।
हम्म।
तो इसका इलाज क्या है, इस समस्या का इलाज क्या है? इस समस्या का इलाज मैं अपनी समझ से कुछ सुझाव दे सकता हूं, जो जो भी पार्टी मानना चाहे वो लेना चाहे तो ले। देखिए, ये ये भी संभव है कि हर इम्तिहान का जो केंद्र है उसको सेंट्रलाइज कर लिया जाए और ये किया जाए कि हर प्रदेश में जो इम्तिहान हो वो तीन चार स्थानों के अतिरिक्त ना हो, उसके बहुत ज्यादा सेंटर्स ना हो, क्योंकि अगर ज्यादा सेंटर्स होंगे तो ये लीकेज जो की बात है वो हो जाना ज्यादा आसान है। पहली चीज। दूसरी चीज, आप जो जो इम्तिहान है उसको आप चाहिए तो एमसीक्यू कर दीजिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर दीजिए, और उसको सॉफ्ट कॉपी उसकी मेंटेन करिए। और इम्तिहान के लिए बच्चे जब इकट्ठा हो जाएं और बच्चों को आप इम्तिहान देने वाले जो बच्चे आना चाहते हैं उनको कुछ मुआवजा दें, ट्रैवल अलाउंस दे दें, कुछ तीन दो तीन चार सौ रुपए कुछ दे दें, जिसमें चाहे वो जितनी दूर से आ रहे हों, पॉइंट ये नहीं है, उनको हर तरीके से कुछ मुआवजा दे दिया जाए सिर्फ आने के लिए। क्योंकि अगर आप सेंटर्स कम रखेंगे तभी आप इस पे थोड़ा सा अंकुश लगा सकेंगे और बंदिशें आपकी कामयाब हो सकती हैं।
हम्म।
और अगर आप <clears throat> एमसीक्यू की ओर ले जाएं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो कंप्यूटर पे हो, टेस्ट कंप्यूटर पे नहीं होगा, एमसीक्यू के रूप में हो और वो सॉफ्ट कॉपी ट्रांसफर हो, जैसे बैंक अकाउंट में पैसा इस शहर से उस शहर ट्रांसफर होता है, तो हर सेंटर में कुछ बंधे हुए लोग उसको उसकी प्रिंट आउट निकालें और फिर वहीं पर वहीं के वहीं घंटे भर के अंदर ये बांटा जाए। तो उसमें मतलब बिल्कुल सिक्योरिटी को मेंटेन करना इतना मुश्किल काम नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये सब अगर एहतियात बरते गए नीलू जी, तो मुझे लगता है ये लीकेज वाली वाला जो माफिया है
हम्म, हम्म।
उसको उस पे बंदिश लग सकती है, क्योंकि अगर बहुत अधिक प्राइवेट सेक्टर और
लेकिन जो, जो ये फ्रेमवर्क प्रोफेसर मेहरोत्रा, नहीं, नहीं, जो ये फ्रेमवर्क की आप बात कर रहे हैं कि सेंटर्स कम रखे जाएं, आने जाने का उनको किराया दिया जाए, तो क्या छात्रों को कॉम्पेंसेशन के साथ-साथ कुछ इस तरीके के फ्रेमवर्क पर भी कांग्रेस सोच रही होगी कि किस तरीके का हम प्रोविजन लाएं अगर हम कॉम्पेंसेशन को लाते हैं तो?
मुझे नहीं मालूम, नहीं नीलू जी, मुझे नहीं मालूम कि वो सोच रही होगी, मैं तो सुझाव ही दे सकता हूं, मगर मैं सोच रहा हूं कि उनको सिर्फ आ, उनको मुआवजा देने से काम नहीं बन जाएगा, क्योंकि आप मुआवजा तो दे दें तो अब उनको भी लगे अरे तो फिर जो माफिया चला रहा है ये धंधा, उसके ऊपर कैसे आप बंदिश लगाओगे? हमें तो बंदिश उस पे ऊपर लगानी है, हमको किस तरीके से।
बिल्कुल।
अब देखिए, अब क्योंकि अगर ये धंधा है और एक माफिया चल रहा है तो उसमें you know छोटी मोटी ब्यूरोक्रेसी वाले लोग भी इन्वॉल्व हैं, कुछ लोकल पॉलिटिशियंस भी इन्वॉल्व हैं, सभी इन्वॉल्व होंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि ये हर ये बार बार हो और इतना ही इतना व्यापक स्तर पे हर प्रदेश में होता चला जाए। तो मैं ये कह रहा हूं कि इसको <clears throat> centralise किया जाए और you know digital method इस्तेमाल किया जाए, यानी कि कंप्यूटर द्वारा एमसीक्यू को ट्रांसफर किया जाए सिर्फ चार, क्योंकि यूपी जैसा प्रदेश है उसमें तो खैर आपको पांच छह सेंटर करने होंगे, मगर झारखंड भी तो एक प्रदेश है, उसमें आपको दो तीन सेंटर ही करने होंगे, और वहां पर आपको ट्रैवल अलाउंस दे दो ना बच्चों को, कि वरना आप इतने सारे सेंटर्स करोगे तो फिर you know सैकड़ों और हजारों की संख्या में आपको बाबुओं को, पुलिस को, फलाने और धमाके को लगाना पड़ेगा, वहां तो धंधा चलेगा, माफ करिएगा, प्रॉब्लम वहां है उठती है। तो आपने जितना उसको सेंट्रलाइज कर लिया उसमें आप अंकुश लगाए रखने में कामयाबी ज्यादा आसानी से हासिल कर सकते हैं, मेरा ये सुझाव।
जी, लेकिन अंत में मैं यही सवाल आपसे करूंगी प्रोफेसर मेहरोत्रा कि क्या ये वाकई में एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक होगा? क्योंकि बार-बार मोदी सरकार पर Rahul Gandhi, कांग्रेस इस बात को लेकर आरोप लगाते हैं कि भाई आपने इतनी नौकरियां दी नहीं है। सरकारी <clears throat> post हैं वो खाली पड़ी हुई हैं। आज भी Rahul Gandhi ने कहा कि देखिए हर सेक्टर में, उन्होंने तो ये तक पॉइंट आउट किया कि पीएमओ में भी नौकरियां खाली पड़ी हैं, हर मिनिस्ट्री को उन्होंने गिनवाया कि वहां पर खाली पोस्ट पड़ी हुई है, वेकेंट पोस्ट है, लेकिन उनको भरने की कोशिश नहीं करी थी। तो ये जो दो बातें जो बात पब्लिक में अभी जो आ रही है कि इस तरीके का प्रावधान कांग्रेस लेकर आ रही है और अगर वो सत्ता में आई तो डुअल अप्रेंटिसशिप मॉडल और छात्रों को, पेपर लीक के छात्रों को ये कॉम्पेंसेशन, क्या ये एक बड़ा गेम चेंजर होगा? मैं पॉलिटिकल टर्म्स में पूछ
हो सकता है, मगर उसके बारे में कांग्रेस सरकार या जो भी सरकार है उसके बारे में और भी सोचना होगा। मैं आपको सुझाव मैं बताता हूं जैसे क्या सोचना होगा। देखिए, मुद्दा सिर्फ ये नहीं है कि पेपर लीक हो जाता है, मुद्दा ये भी है कि सरकारें डॉक्टरों, नर्सेज और पुलिस की नियुक्ति नहीं कर रही। तो बिहार में एक बिहार एक बिरला प्रदेश है जिसमें तेजस्वी यादव पुलिस और स्कूल टीचरों की भर्ती कर रहे थे पिछले साल डेढ़ साल से। अब वो भी ठप हो जाएगा क्योंकि तेजस्वी की सरकार गिर पड़ी। अब बात यह है कि उसमें जैसे तेजस्वी ने स्वयं विधानसभा में ये बात कही कि नीतीश जी ही सवाल कर रहे थे कि कहां से लाओगे, बा, आप, बाप का पैसा है तुम्हारा, मतलब जो पैसा लग, इस तरीके के सवाल उठने लगते हैं कि पैसा कहां से लाओगे। तो देखिए, आखिर में जाकर के सरकारों को इस विषय में सोचना पड़ेगा कि हमको अधिक डॉक्टरों की जरूरत है, अधिक पुलिस पुलिस कांस्टेबल्स की जरूरत है, अधिक टीचर्स की जरूरत है, चाहे वो यूनिवर्सिटी कॉलेज टीचर्स हों, चाहे वो स्कूल के टीचर्स हों, और नर्सेज की जरूरत है, अधिक जजेस की और मैजिस्ट्रेट्स की आवश्यकता है। तो इस सब के लिए खर्च तो होगा। तो आपको अगर टैक्स रेवेन्यू बढ़, आपको अगर कुछ चीजें कटौती करनी तो वो करिए, और नहीं तो फिर टैक्स रेवेन्यू बढ़ाइए। तो इन सब बारे बातों के बारे में भी व्यापक रूप से सरकारों को सोचना पड़ेगा। अगर कांग्रेस सरकार में आती तो उसको भी सोचना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। क्योंकि देखिए,
नहीं, लेकिन फिलहाल जो कि राजनीतिक टर्म्स में सब लोग ये मानना चाह रहे हैं, और मैं पॉलिटिकल सवाल पे ही आ रही हूँ कि पॉलिटिकली क्या बीजेपी को मात दे पाएंगे Rahul Gandhi?
हाँ जी, हम्म,
क्योंकि अब Rahul Gandhi हर उसको बात कर
संभव संभव था। इस इतना तो कही जा, कहा ही जा सकता है नीलू जी कि ये स, Rahul Gandhi ये कह सकते हैं कि देखिए, हम तो व्यावहारिक रूप से छात्रों के बारे में और उनके भविष्य के बारे में सोच रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं?
हम्म।
आप तो दस साल से सरकार में थे और बेरोजगारी की दर दुगनी हो गई, तिगनी हो गई आपके रहते हुए, और आप तो कोई इस प्रकार के सुझाव लेकर के नहीं आ रहे, तो हम तो ला रहे हैं ना।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से अगर आप ही आप करना चाहें तो आप ही कर डालिए, मगर हम तो करेंगे, निर्णायक रूप से करेंगे, निश्चित रूप से।
हम्म।
जी। चलिए देखना होगा कि इसकी आधिकारिक घोषणा कब तक होती है और जैसा मैंने शुरू में आपको बताया कि ये ड्राफ्टिंग स्टेज में है ये मैनिफेस्टो और 2024 के चुनाव का, और लगातार एक पैटर्न के रूप में आप देखें कि किस तरीके से Rahul Gandhi बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार के मुद्दों को वो लाते रहे हैं।
जी।
लगातार उन्होंने भारत जोड़ो न्याय यात्रा में भी इस चीज के बारे में मेंशन किया है और 3-4 दिन से अगर आप देखें तो कुछ ज्यादा ही पुरजोर तरीके से इन बातों को उठाया जा रहा है। तो हो सकता है कि कांग्रेस इसको एक बिल्डअप के रूप में कर रही हो, लेकिन अब ये देखना होगा कि कब इसकी आधिकारिक घोषणा होती है। लेकिन ये जो दो बड़े मास्टर स्ट्रोक कांग्रेस के ये हो सकते हैं, डुअल अप्रेंटिसशिप मॉडल और दूसरा है कि paperleak से ग्रसित छात्रों को मुआवजा। ये वाकई में हो सकता है कि एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक हो, बड़ा एक गेम चेंजर हो और इस पर मोदी सरकार को वाकई में शायद कांग्रेस मात दे पाए। तो देखना होगा कि इस पूरे नैरेटिव को कैसे बिल्डअप करती है कांग्रेस। आपका बहुत बहुत शुक्रिया professor Mehrotra, thank you so much for joining. और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, फीडबैक दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ bolta hindustan पर। Thank you.